हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप लोगों को स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए आटे से बनी हुई ऐसा एक रेसिपी लेके आई हूँ जो सुबह में झटपट बन जाती है और जब नाश्ते में कुछ समझ ना आए तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। हमने यहाँ सारे वेजिटेबल्स को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिए हैं। गाजर, एक टमाटर, दो हरी मिर्च, एक प्याज और थोड़े से धनिया पत्ता, ये सबको हमने बारीक काट लिए हैं। अब हमने यहाँ एक बाउल में एक कटोरी आटा लिए हैं और इसमें दो चम्मच सूजी डालेंगे, स्वाद अनुसार नमक देंगे। और सारे वेजिटेबल्स जो कट करके रखी हुई थी वो सब धीरे-धीरे इसमें डाल देंगे। और थोड़े से मंगरेला और अजवाइन को लेंगे और इसे हाथों से अच्छे से मसल लेंगे। इससे खुशबू भी अच्छी आती है और टेस्ट भी अच्छा आता है। थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के अच्छे से मिलाएं और एक गाढ़ी घोल तैयार करें। इस तरह अच्छे से मिलाएं ताकि इसमें लम्स ना पड़े और घोल को ज़्यादा पतला ना करें, तभी ये चीला अच्छा बनता है। इसे एक बर्तन से ढक के रख दें ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। चला के तवा को अच्छे से गर्म करेंगे और एक चम्मच तेल डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। और घोल को डालते समय गैस का जो फ्लेम है वो कम कर दे, उसके बाद ही घोल को डालें। ऐसा करने से घोल जो है वो तवे पे चिपकता नहीं है। अब चारों तरफ तेल डालेंगे और इसे अच्छे से पकने देंगे। अब इसे धीरे-धीरे करछी की मदद से निकालने का कोशिश करेंगे। ये जब पक जाती है तो आराम से ये निकल जाती है। ये देखिए, अब इसे पलट लेंगे। अब दूसरे तरफ पलट लेंगे।
यहाँ भी थोड़ा थोड़ा तेल दे के इसको अच्छे से पकाएँगे और पक जाने के बाद इसे निकाल लेंगे। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें और कमेंट में ज़रूर बताएँ कि मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी है। तो फ्रेंड्स, ये चीला जो है बन चुकी है, अब इसे निकाल लेंगे। इसी तरह सारे चीले को सेम प्रोसेस में बनाना है। ये जो चीला है ये आटे से बनी हुई है और इसमें आप अपने पसंद के हिसाब से अलग-अलग वेजिटेबल्स को डाल सकते हैं और बना सकते हैं। इसीलिए ये हेल्दी भी है और टेस्टी भी है और इसे बच्चे बहुत मन से खाते हैं और बड़े भी बहुत मन से खाते हैं। तो प्लीज़ आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, आपको भी बहुत पसंद आएगी। और ये रेसिपी जो है बहुत ही जल्दी बन जाती है, इसलिए आप बच्चों को टिफ़िन में ये जल्दी बना के दे सकते हैं। और अगर बच्चों को देना चाहते हैं तो इसमें मिर्ची आप अवॉइड भी कर सकते हैं या कम मिर्ची दे के भी बना सकते हैं। तो प्लीज़ ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें, बच्चों को ज़रूर पसंद आएगी। और इसे आप सॉस के साथ भी खा सकते हैं या अचार के साथ भी खा सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.